आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने computer सिस्टम में password क्रिएट कर सकते हो। अगर आप एक computer यूज़र हो, खासकर बिगिनर हो, तो आपको पहला काम यही सीखना चाहिए कि computer सिस्टम में password कैसे लगाते हैं और उसे हटाना भी बताऊंगा मैं। तो सबसे पहले क्रिएट कैसे करते हैं वो सीखते हैं। सर्च बार में यहाँ पे आना है और आपको टाइप क्या करना है, आपको टाइप करना है सेटिंग्स। उसके बाद इस पर क्लिक करो। सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो ये बहुत सारा ऑप्शंस आ जाएगा, आपको सेलेक्ट करना है अकाउंट्स को। उसके बाद यहाँ पे लेफ्ट कॉर्नर में जाना है साइन इन ऑप्शन पे। साइन इन ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ पे देखो password का एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा, इस पर क्लिक करो। जब आप इस पर क्लिक करोगे ना तो यहाँ पे ऐड एक बटन आपको दिखेगा। ऐड बटन तभी दिखता है जब आपको password क्रिएट करना होता है। तो इस पर क्लिक करते हैं तो देखो ये क्रिएट अ password का हमें विंडो दे दिया। तो यहाँ पे आप न्यू password में कुछ भी password टाइप कर लीजिए और कंफर्म में उसी को रिपीट कर दीजिए। password हिंट ये ऑप्शनल होता है, दे भी सकते हो नहीं भी दे सकते हो, मैं दे देता हूँ। इसका काम ये होता है कि मान लो आगे चल के ये password आप भूल गए, तब आप इस password हिंट के चलते भी सिस्टम को अनलॉक कर सकते हो। अभी नेक्स्ट पे क्लिक करो, फिनिश कर दो। तो गाइस आपके सिस्टम में password क्रिएट हो चुका है। अभी जब सिस्टम को रीस्टार्ट करोगे तो आपसे ये password मांगेगा, वही password जो अभी अभी आपने क्रिएट करा है इसमें। अभी password को हटाते कैसे हैं वो देख लो। फिर से आपको कहाँ जाना है, आपको फिर से जाना है सेटिंग्स में। उसके बाद यहाँ पे अकाउंट्स वाले ऑप्शन पे जाओ, साइन इन ऑप्शन को सेलेक्ट करो, बहुत सारे ऑप्शंस में मिलेंगे आपको, password पे जाना है फिर से। तो अभी देखो यहाँ पे सेम बटन में चेंज लिखा हुआ आ रहा, तो ये चेंज लिखा हुआ तभी आता है जब password को आपको या तो हटाना हो या फिर चेंज करना हो। इस पे हमने क्लिक करा तो यहाँ पे करंट password पूछ रहा। सबसे पहले वो password एंटर करो जो अभी आपके सिस्टम में लगा हुआ है, नेक्स्ट कर दो। तो यहाँ पे देखो चेंज योर password बोल रहा। अगर आप एक नया password फिर से लगाना चाहते हैं उसको बदल के तो आप लगा सकते हो, लेकिन मुझे हटाना है, मैं क्या करूँगा नेक्स्ट कर दूंगा और फिनिश कर दूंगा। तो अभी सिस्टम से password हट चुका है, उसका सबूत है ये ऐड बटन। ऐड बटन तभी आता है जब सिस्टम में password नहीं रहता है और इसका काम होता है password क्रिएट करना, जैसा स्टार्टिंग में था यही। इस पर क्लिक करेंगे फिर क्रिएट कर सकते हो। तो अगर आपको वीडियो यूज़फुल लग गया हो, अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।